हेलो प्यारे बच्चों, आशा करती हूँ आप सब स्वस्थ हैं। और ये है आपकी ENGLISH WORKSHEET number 14, ENGLISH WORKSHEET number 14, जो आपको 11 नवंबर 2020 को करनी है। बेटा आप सभी अपना नाम, अपने क्लास टीचर का नाम वर्कशीट पर लिखकर और साथ ही साथ अपना रोल नंबर, स्टूडेंट आईडी लिखकर ही भेजिए जब आप पिक खींच कर भेजते हैं व्हाट्सएप ग्रुप पे। और अभी सभी ध्यान से देखेंगे, बहुत अच्छी, बहुत इंपॉर्टेंट वर्कशीट है आपके लिए, आपकी राइटिंग स्किल को डेवलप करने के लिए है। आपको APPLICATION लिखना, लीव APPLICATION लिखना बताया जा रहा है। sick leave कैसे लिखी जाती है, आपको फॉर्मेट दिया गया है और उस फॉर्मेट में आपको वर्ड्स भरने हैं और बाय फिलिंग द वर्ड्स आप फिल, वर्ड्स फिल करने से ही APPLICATION कंप्लीट हो जाएगी। तो देखिए, सबसे पहले read the telephonic talk between two friends. ये दो फ्रेंड्स के बीच में बात हो रही है और आपको ये दो बार पढ़ना है, twice. Samar, good evening Deepak, how are you? Samar ने दीपक से कहा, good evening Deepak, how are you, आप तुम कैसे हो? You did not come to school today, are you fine? तुम आज स्कूल नहीं आए, तुम ठीक हो? दीपक ने क्या रिप्लाई दिया? Samar, I have fever so I did not come to school. Samar ने, दीपक ने समर को कहा, समर मुझे बुखार है इसलिए मैं आज स्कूल नहीं आया। तो समर ने क्या जवाब दिया? ओ, are you taking medicine? ओ, क्या तुम दवाई ले रहे हो? तो दीपक ने क्या कहा? Yes, I am taking medicine and doctor has advised me to take rest for two to three days. मैंने दवाई ली है, मैं दवाई ले रहा हूँ और डॉक्टर ने मुझे ये एडवाइस किया है कि मुझे सलाह दी है कि मुझे 2 से 3 दिन तक आराम करना चाहिए। तो समर ने क्या बोला? Take medicine and proper rest. हाँ, मेडिसिन्स लो और आराम करो अच्छी तरह से, you will be fine soon, तुम जल्दी ठीक हो जाओगे। तो दीपक ने क्या कहा? Thank you dear, I have written an APPLICATION. उसने कहा थैंक यू, मैंने एक APPLICATION लिखी है, will you please give my sick leave APPLICATION to our class teacher. क्या आप जो मेरी APPLICATION है, मेरी जो बीमारी के कारण मुझे छुट्टी लेनी पड़ रही है, sick leave होता है जब हम बीमार हो जाते हैं और APPLICATION लिखते हैं तो sick leave APPLICATION बोलते हैं उसको। जो मैंने ये छुट्टी ली है उसके लिए APPLICATION मैंने लिखी है, क्या आप वो क्लास टीचर तक पहुंचा देंगे? तो समीर ने क्या कहा, बेटा यहाँ पे समर था ऊपर तो यहाँ भी क्या आना चाहिए, समर। वो बाद में समीर नाम वो मिसप्रिंटिंग है तो समर ही रहेगा, सेम नेम चलेगा। Yes I will give, take care Deepak. तो उसने कहा हाँ बिल्कुल, आप अपना ध्यान रखो, मैं दे दूंगा।
तो देखिए सपोज you are ill, तो ये कहा गया कि अब आपको सपोज करना है, आपको ये मानना है कि आप अगर बीमार हैं and you need to be on leave और आपको छुट्टी लेनी है। How will you inform your school? One way is the writing an application and giving it to your class teacher. उसमें से एक तरीका तो यह है कि आप एक APPLICATION लिखिए और क्लास टीचर को अपने दे दीजिए। तो given below is the format and application, fill in the blanks. अब ये फॉर्मेट है एक APPLICATION का और आपको fill in the blanks fill करना है ब्लैंक्स को एंड राइट एन APPLICATION, एक APPLICATION लिखनी है। तो APPLICATION to the principal of your school asking for 2 days sick leave. तो आपने क्या कहा, आपने 2 दिन की छुट्टी के लिए APPLICATION दी, आप बीमार हैं इसलिए आपको 2 डेज की लीव चाहिए। तो सबसे पहले द प्रिंसिपल, उसके बाद देखिए बेटा द प्रिंसिपल के बाद अपने स्कूल का नाम लिखेंगे आप। यहाँ पे स्कूल नेम जैसे मैंने लिखा अपना G G triple S government girls senior secondary school number 2, उसको शॉर्ट में अगर हम लिखते हैं तो एब्रीवेशन हो जाता है G G triple S number 2। इसके बाद जो एड्रेस यानी कि जिस एरिया में आपका स्कूल, मेरा मॉडल टाउन थर्ड है, आपका जो भी एरिया हो सकता है आप वो यहाँ लिखेंगे, देन न्यू दिल्ली या आप सिर्फ दिल्ली भी लिख सकते हैं। उसके बाद देखिए डेट आएगी 11 नवंबर 2020 और सब्जेक्ट यानी कि विषय क्या है, हमारी APPLICATION का विषय क्या है, हमारी APPLICATION जो लिखने का विषय है sick leave. Sick leave यानी कि बीमारी के कारण मुझे छुट्टी चाहिए। अब देखिए रिस्पेक्टेड सर और madam, with due respect, same format बेटा अगर आप देखेंगे तो सेम फॉर्मेट आपका अर्जेंट पीस ऑफ वर्क के लिए भी होता है ऑलमोस्ट, सिर्फ बीच में जो सेंटेंस है वो चेंज होता है। तो समझ के अगर आप करेंगे तो बहुत आसानी से आप फॉर्मेट को अगर एक बार समझ लेंगे तो बहुत आसानी से आप किसी भी तरह की APPLICATION लिख सकते हैं। रिस्पेक्टेड सर और madam, with due due respect this is to inform you, ये आपको एक जानकारी पहुँचाने के लिए that I am student of class. तो यहाँ आप अपनी क्लास लिखेंगे। यहाँ सेवन्थ खाली लिखा है बेटा, ए या बी सेक्शन नहीं डाला गया है क्योंकि जिस जो बच्चा ए सेक्शन में है वो साथ में ए लिख देगा, जो बी में है वो बी लिखेगा। Seventh A B C D जो आपका सेक्शन है आप वो लिखेंगे। I am not well today, मैं आपके स्कूल का छात्र हूँ, मैं आपके स्कूल का स्टूडेंट हूँ जो सेवेंथ क्लास में पढ़ता है, पढ़ता हूँ और आप, मैं स्वस्थ नहीं हूँ, आज मैं स्वस्थ नहीं हूँ। I am not well today, I am suffering from fever, मुझे बुखार है। Kindly grant me leave for, कृपया मुझे छुट्टी दी जाए, कितने दिन के लिए, 2 दिन के लिए, for 2 days, such that 11 November 2020 and 12 November twenty, ग्यारह और बारह तारीख के लिए मुझे छुट्टी दी जाए। Thank you, yours obediently. आपने ये देखिए, फिर उसके बाद यहाँ पे अपना नाम लिखना है। एक्स वाई जेड में क्या आएगा, आपका नेम। मैंने ये एक्स वाई जेड लिखा है, आपको अपना नाम लिखना है। और फिर उसके बाद है बेटा CLASS 7 और आप रोल नंबर लिखेंगे। यहाँ पे मैंने एक्स एक्स डाला है, आप अपना रोल नंबर लिखेंगे। और यहाँ पे अब आपका जो बेटा Covid appropriate behaviour, stay home stay safe, आपको घर पे रहना है, बिना बात घर से बाहर न-, नहीं निकलना है, कोविड अप्रोप्रिएट बिहेवियर को फॉलो करना है। Take care of yourself, your relatives, your friends, सबका ध्यान रखें, सबको अवेयर करिए बेटा, सभी ये नॉर्म्स को फॉलो करें। Use a mask, take care of physical distance, mask का इस्तेमाल करिए, शारीरिक दूरी छः फीट या दो गज़ की जो दूरी है ज़रूरी, उसका ध्यान रखिए और समय-समय पर अपने हाथ साबुन और पानी से धोते रहिए। हमें सबको मिलके कोविड नाइन्टीन को स्प्रेड होने से रोकना है और इसमें हम यही कंट्रीब्यूशन कर सकते हैं कि हम ये सारी चीज़ें फॉलो करें और prevention is better than cure, हमें अपने आप को बचा के रखना है, सावधानी ही ज़्यादा अच्छी है और अच्छे से आप अपने फेस्टिवल्स को Enjoy कर सकेंगे अगर हम सब स्वस्थ रहेंगे तो। तो इसी तरह बेटा अच्छे से पढ़ते रहिए, सभी चीज़ों को फॉलो करते हुए घर पे रहिए। Enjoy your festivals, enjoy your learning with precautions. Take care, be, be blessed and healthy. Thank you. Have a nice day.